ये जो साथ का अंक है ये भारत सरकार और मोदी जी के साथ चिपक चुका है अगर हम बात करें मुद्रा इस्फिती महंगाई की दर जो कल जिसकी गोशना हुई वो 7.01 प्रतिशत अगर हम बात करें कि बेरोजगारी की दर CMIE ने निकाली वो 7.08 प्रतिशत अगर हम बात करें एक जन्वरी से लेकर अब तक रुपिय में कितना हाश हुआ रुपिया कितना डेप्रिशेट हुआ तो वो 7 प्रतिशत एक जमाना था हमारे साथ भी साथ का अंग चिपका था 2004 से 14 पर हमने उसको चिपकाया था GDP की विकास दर में हमारी जो एवरेज ग्रोथ रेट है 2004 से 14 वो 7 प्रतिशत से जादा रही थी हमने भी साथ को लिया था पर वो लिया था हमने देश की GDP विकास दर में महेंगाई की दर में नहीं रूपे के हाश में नहीं जो बेरोजगारी की दर में नहीं साथियों कल जो महेंगाई दर के आंकड़े घोशित हुए उसके बाद ये प्रतीत होता है कि जैसे जैसे महेंगाई की दर economy में बढ़ती जा रही है वैसे के वैसे मोधी सरकार की अयोग्यता, incapability और incompetence to handle economy देश के सामने आ रही है हाँ मोधी सरकार का एक काम जरूर जोरो शोरो से चल रहा है polarization की राजनिती, dish harmony की राजनिती, जबकि जो महेंगाई की दर से देश को निजाद दिलाने की बात हो बेरोजगारी की दर को कम करने की बात हो, गिरतेवे रुपिय को रोकने की बात हो, वहाँ पर वो मौन बैठीवी नजर आ रही है मैं कुछ आखड़े लेके आया हूँ और ये सारे आखड़े भारत सरकार ने जो कल अपनी प्रेस विज्यपती जारी की उसमें से लिये है देश ने पिछले मईने जून 2022 में बेरोजगारी की दर देश में 7.8 प्रतिशती और 25 लाख 25 लाख लोगों ने अपनी नौकरी सिरफ जून 2022 में कोई है ये मैं नहीं कह रहा, ये CMIE कहां कड़ा है कि 25 लाख लोगों ने सिरफ एक महा में अपनी नौकरी खोई है उसके जब नौकरी खो रही है, लोगों की लगातार नौकरी जा रही है उसमें आग में घी का काम कर रहा है, लगातार बढ़तावा मेंगाई दर मेंगाई दर लगातार पिछले 33 महीनों से अगर मैं बात करूँ तो रिजर्व बैंक का जो मीन टारगेट है 4 प्रतिशत उससे जादा है रिटेल इंफलेशन लगातार 7 प्रतिशत से जादा बना हुआ है अप्रेल में, मैं में, जून में लगातार 7 प्रतिशत से जादा बना हुआ है और बेरोजगारी की दर लगातार 7 प्रतिशत से जादा और बढ़ती जारी है महीने दर महीने और ये सारे जो data points है इन data points के बावजूत BJP government is in deep slumber वो कोई इस पे बात नहीं कर रही एक और रोचक तथी आपको बताना चाहता हूँ जब महिंगाई का आकड़ा आया कल 7.01% retail महिंगाई का मुझे उम्मीद थी कि देश की वित्ट मंत्री इसके बारे में कोई टिपनी करेग पर उन्होंने महिंगाई के आकड़ों को जारी होने के बाद साथ ट्वीट किये और सारे ट्वीट उन्होंने नाशा के photos बताए देश को कि नाशा में जो तारे हैं सौर मंडल हैं हवाएं हैं वो कैसी चल रही है दूसरे ब्रह्मान के दूसरे तारों पे दूसरे ग्रहों वित्यमंत्री जी अच्छी बात है आपके ब्रह्मान के दूसरी ग्रहों में आपको इंट्रेस्ट है मैं अच्छा लगा ये सुनके पर हिंदुस्तान में आपका इंट्रेस्ट क्यो नहीं है आपने और आपकी सरकार का क्या proposal है क्या action point है कि हम जो 7% inflation है इससे भार आ सके रोजगारी की दर जो 7.8 प्रतिशत पर है उसको हम नीचे ला सके इसके बारे में क्या action point है हाँ साथ tweet जरूर करे नासा की photos का